Vidhan Sabha reporter Hindi dictation, गति 140 शब्द प्रति मिनट। बी रेडी। Dictation स्टार्ट होगी पाँच सेकंड बाद। स्टार्ट। महोदय, सरकार के पास इस साल की रिपोर्ट नहीं है, लेकिन पिछले तीन साल की रिपोर्ट क्या सरकार बतलाएगी कि पिछले तीन सालों में कितने लोग ठंड से मरे हैं और कितने लोग गर्मी से मरे हैं? ठीक है, अभी की रिपोर्ट मान लेते हैं कि नहीं है, लेकिन अभी के लिए कह सकते हैं कि मेरे पास तो रात को ध्यानाकर्षण आया है, मैं क्या कर सकता हूँ? लेकिन क्या सरकार यह बताने के लिए तैयार है कि विगत तीन वर्षों में कितने लोग ठंड से मरे हैं और कितने लोग लू से मरे हैं? जो रैन बसेरा योजना के बारे में कहा गया कि गरीबों के लिए यह योजना चलाई जाएगी और न सिर्फ दिल्ली में बल्कि पूरे देश में चलाई जाएगी, उस रैन बसेरा योजना का क्या हुआ? यह जो रेडियो और प्रसारण का विभाग है, क्या यह विभाग दायित्व और फर्ज नहीं हो जाता कि लोगों को ऐसे समय में चेतावनी दें कि जिस तरह से कहीं अगर तूफान आने वाला होता है तो उसकी चेतावनी वह देता है कि तूफान आने वाला है, सचेत हो जाओ। ऐसे ही अगर भयंकर शीतलहर चलने वाली है तो क्यों उस जगह के लोगों को वह यह नहीं बतला सकता है कि भयंकर शीतलहर आने वाली है, आप लोग अपने बचाव का उपाय करें। ये सारी समस्याएं हैं जिनके संबंध में मंत्री महोदय जवाब दें और इसको गंभीरता से लें। पैरा, मेरा सिर्फ यही कहना है कि आप केवल कृषि मंत्री हैं, कृषि मंत्री होने के नाते आप सरकार के एक अंग हैं। आप जहां बैठते हैं वहां सरकार को बतलाइए, अपने वरिष्ठ मंत्री को बतलाइए और कैबिनेट में बैठकर जहां से पॉलिसी तय होती है वहां से कोई ठोस कदम उठाइए, तब इस समस्या का निदान होगा। नहीं तो कितने लोग मरे कितने नहीं मरे उससे इस समस्या का निदान होने वाला नहीं है। उपाध्यक्ष महोदय, ऐसे ही तो बातें आमतौर पर फिर वही कही गई है जो बागड़ी जी ने शुरू की थी, करीब करीब वही बातें आई है। और मैंने तो कहा शुरू में कि इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है कि हिंदुस्तान की गरीबी को हम नहीं मिटा सके हैं और हिंदुस्तान में अभी भी करीब करीब 48 प्रतिशत जो औसत आंकड़े हैं, उनके हिसाब से लोग गरीबी की रेखा से नीचे रहते हैं। इससे भी हम इनकार नहीं करते हैं कि लोगों के पास घर नहीं है जो कि होनी चाहिए। मूल आवश्यकताएँ जो चाहिए वह हम पूरी तरह से सबको मुहैया नहीं करा पाए हैं। हमारा प्रयत्न ज़रूर है। अब कहाँ तक उसमें सफलता मिली है उसका लेखा जोखा करने की आवश्यकता है। यह बात नहीं है कि गरीबी दूर करने की तरफ हमारा प्रयास नहीं है। मैं सिर्फ एक दो उदाहरण देना चाहता हूँ, ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता। सिर्फ इसी को देखकर कि हमारे बहुत से लोग गरीबी की रेखा के नीचे रहते हैं। एक बड़े पैमाने पर हम चाहते हैं कि ग्रामीण विकास हो। पैरा महोदय, आज नए भारत को बनाने में हमें देखना पड़ेगा कि कुछ हितों में संघर्ष है, कुछ लोग हैं जो स्थिर स्वार्थ वाले हैं, जो परिवर्तन नहीं चाहते हैं, और कुछ लोग हैं जो परिवर्तन चाहते हैं। विशाल जनता चाहती है कि समाज में परिवर्तन हो। तो जब यह संघर्ष है और जब हमने आपस में तय कर लिया और हमारे देश का सिद्धांत एक चीज़ को मान लिया कि हम अहिंसा के जरिए शांतिपूर्ण तरीके से संसदीय प्रणाली से ही नया समाज बनाना चाहते हैं। हम खून खराबा नहीं करना चाहते हैं, जो समाजवादी तरीके हैं उनसे हम काम करना चाहते हैं। साम्यवादी तरीके को हम नहीं मानते हैं। अगर हम जनतांत्रिक तरीकों से चलना चाहते हैं तो यह आवश्यक है कि हम संविधान को वह शक्ति दें जिसको अंग्रेजी में डेमोक्रेसी कहते हैं। पैरा उपसभापति जी, मैं संक्षेप में दो तीन बातें कहना चाहता हूँ। हमारी संसद तीन भागों में विभक्त है। अकेले लोकसभा का नाम ही संसद नहीं है, अकेले राज्यसभा का नाम भी संसद नहीं है, अकेले राष्ट्रपति का नाम भी संसद नहीं है। लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति, इन तीनों को मिलाकर संसद का निर्माण होता है। कोई भी बात या कोई भी कानून जब जनता के हित के लिए बनता है तो उसको इन तीन ही भागों से निकलना पड़ता है। लोकसभा किसी चीज़ पर विचार करती है, फिर उस पर राज्यसभा और दूसरे ढंग से विचार करती है और उदारता के साथ और गंभीरता के साथ निर्णय लेती है।
तब राष्ट्रपति के पास वह विधेयक स्वीकृति के लिए जाता है। राष्ट्रपति की उस पर मुहर लगती है और वह संसद का निर्णय कार्यान्वित होने के लिए चला जाता है। ऐसे कई विधेयक आए हैं जब लोकसभा ने उसे स्वीकृति दी और राज्यसभा की उस पर स्वीकृति न हुई, वह फिर लोकसभा के पास स्वीकृति के लिए चला गया, लेकिन लोकसभा ने फिर अपने स्टैंड को ज्यों का त्यों रखा तो फिर राज्यसभा के पास स्वीकृति के लिए वह आया। एक समय ऐसा भी हुआ, मैं उस समय लोकसभा का सदस्य था जब इस प्रकार का प्रकरण आया था और वह प्रकरण दहेज प्रथा उमर था। लोकसभा ने दहेज प्रथा विधेयक को पारित किया था, फिर उसके ऊपर लोकसभा ज्यों की त्यों अडिग रही। फिर राज्यसभा के पास वह आया, राज्यसभा ने भी अपने विचारों को ज्यों का त्यों रखा और लोकसभा और राज्यसभा में मतभेद की स्थिति आई तो उस पर एक संयुक्त अधिवेशन बुलाया गया। स्वतंत्रता के बाद शायद यह पहला अवसर था जब लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक हुई थी और संयुक्त अधिवेशन के अंदर गंभीरता से उस पर विचार किया गया और उस विधेयक को पारित किया गया। पर यह बात समझ में नहीं आती कि जब संविधान में कोई संशोधन आए उस समय ऐसी स्थिति न आए, इसके लिए लोकसभा और राज्यसभा दोनों चर्चा कर लें। पैरा। महोदय, आज चुनाव पर बल हावी है और जिन लोगों के पास काला धन है वे राजनीतिज्ञों को खरीदते रहते हैं, वे राजनीतिक दलों को खरीद रहे हैं। इसीलिए इस बात की आवश्यकता है कि चुनाव कानून में व्यापक संशोधन होना चाहिए, लेकिन इस बात की चर्चा राष्ट्रपति के अभिभाषण में नहीं है। इस बात को सिद्ध करता है कि सरकार का इरादा चुनाव कानून में संशोधन करने का तनिक नहीं है। वर्तमान अभिभाषण में राष्ट्रपति जी ने सरकारिया आयोग की चर्चा की है और उसमें उन्होंने यह कहा है कि सरकारिया आयोग की रिपोर्ट आ गई है। यह रिपोर्ट केंद्र तथा राज्यों के संबंध के सिलसिले में है और इस पर राज्यों की राय लेने के बाद सरकार इस पर विचार करेगी। पैरा। सन उन्नीस से केंद्र और राज्य के संबंध में सरकारिया आयोग की नियुक्ति हुई थी और करीब करीब चार साल तक सरकारिया आयोग ने मेहनत करके लोगों के बयान लेकर के, लोगों की राय लेकर के सरकार के पास अपनी रिपोर्ट प्रस्तुत की। मैं सरकारिया आयोग के केवल एक पक्ष की ओर ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा और वह है राज्यपालों की नियुक्ति के संबंध में। रिपोर्ट सरकार के पास आ गई है और सरकार के पास विचाराधीन है। राष्ट्रपति जी ने स्वयं कहा है कि सरकार इस सिलसिले में राज्यों की राय लेगी, लेकिन मेरी समझ में यह बात नहीं आई कि सरकारिया आयोग की रिपोर्ट सरकार के पास आ गई, लाखों लाख रुपए इसमें खर्च हुए होंगे, लेकिन उसका उल्लंघन किया गया, उसको दरकिनार करके राज्यपालों की नियुक्ति की गई। राज्यपालों के पद वाद विवाद के बन चुके थे। सन उन्नीस सौ उनसठ में विधिवत निर्वाचित सरकार थी, उसके मुख्यमंत्री को बर्खास्त किया गया और तब से राज्यपाल के पद पर बराबर यह आरोप लगाया जाता रहा कि राज्यपाल केंद्र के इशारे पर काम करता है, केंद्र सरकार के एजेंट के तौर पर काम करता है। इन सारी चीज़ों के बारे में सरकारिया आयोग ने अपनी संस्तुति दी है। यह भी उन्होंने कहा कि राज्यपाल के पद पर ऐसा आदमी नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए जो सक्रिय रूप से राजनीति में हो। दूसरी संस्तुति यह है कि अगर किसी प्रदेश में विरोधी दल की सरकार है तो वहाँ पर ऐसे व्यक्ति को नहीं भेजना चाहिए जो किसी दूसरे दल में सक्रिय राजनीति में हिस्सा लेता रहा हो। पूर्णविराम।